हेलो दोस्तों, welcome to Aiza creation. और आज हम पैनल डिज़ाइनर बेबी सलवार बनाने जा रहे हैं। ये जो सलवार है हम तीन से चार साल की बच्ची के लिए बना रहे हैं। यहाँ पर हमने वन मीटर कॉटन का फैब्रिक लिया है, जिसे हमने टू पीस में बीच से फोल्ड करके कुछ इस तरह से बिछा लिया है। तो आपको भी सेम इसी तरह से बिछाना है। इसके बाद मैं इसका मेजरमेंट बता देती हूँ आपको। यहाँ पे इसकी लेंथ हमने फिफ्टीन इंच ली है, ये हमारा डबल में है, और इसकी जो विड्थ है वो हमने फोर्टी इंच ली है। तो यहाँ पर हमने इसका मेजरमेंट देख लिया है। हम इसी में इसी पीस में से पूरी शलवार रेडी करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इसके जो पैनल है वो कट कर लेंगे। तो पैनल के लिए हमें सिक्स इंच पे मार्क करना है। वैसे हमें फाइव इंच ही चाहिए, पर एक इंच हमारा सिलाई में जाएगा, इसलिए यहाँ पे हम दोनों साइड में सिक्स इंच पे मार्क करेंगे और इस तरह से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और इसे कट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें पैनल कट कर लेना है। तो जैसा कि मैंने आपको इसका मेजरमेंट बताया है, इसकी जो विड्थ है वो हमारी सिक्स इंच है और लेंथ इसकी फिफ्टीन इंच है। अब हमें बीच से इसे कट कर लेना है। तो ये हमारे दो पैनल रेडी हो गए दो पैर के लिए। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि जो साइड वाली कलियाँ होती है पैनल की फोर, उसे हम कट करेंगे। तो यहाँ पे हम कलियों के लिए मार्किंग करेंगे। तो कलियों की जो विड्थ है वो हम पैनल से पाँच छः गुना ज़्यादा लेते हैं, इसलिए हम यहाँ पे चौबीस इंच पे मार्क करेंगे। तो यहाँ पे हमें दोनों साइड में चौबीस इंच पे मार्क करना है और इन दोनों पॉइंटों को स्ट्रेट जॉइन कर लेना है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पर इसे कट कर लेंगे। अब हम क्या करते हैं कि जो हमारी कलियों की विड्थ रहेंगी वो हम मार्क करेंगे। तो यहाँ पे हम टू पॉइंट सिक्स इंच पे, टू पॉइंट फाइव इंच पे यहाँ पे हम दोनों साइड में कलियों के लिए मार्क करेंगे। तो इस तरह से हमें मार्किंग करना है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि इन दोनों पॉइंटों को यहाँ से हम जॉइन कर लेंगे। तो यहाँ पे हमें दोनों पॉइंटों को जॉइन कर लेना है और जॉइन करने के बाद हम क्या करेंगे कि बीच से कट लगा देंगे। तो ये देख लीजिए आप कि हमने बीच से कट लगा दिया है। ये हमारे साइड की कलियाँ है, जो हमारी चार कलियाँ होती है, तो वो हमारी कलियाँ है यहाँ पे। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि क्रॉच के लिए मार्किंग करनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हम क्रॉच के लिए मार्किंग कर रहे हैं। तो विदाउट बेल्ट हम क्रॉच के लिए फाइव इंच पे मार्क करेंगे। फोर इंच का रेडी हमारा यहाँ पे बेल्ट आएगा, तो ऐसा हमारा नाइन इंच का क्रॉच हो जाएगा। और इसके बाद हम इसे कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने इसे कट कर लिया है। आप देख सकते हो कि ये हमारे साइड के पैनल है, ये हमारी कलियाँ है।
अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा बचा हुआ पीस है अब हम इसी में से बेल्ट तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हम जो बेल्ट की लेंथ है वो हम फाइव इंच लेंगे और यहाँ पे बेल्ट की विड्थ जो है वो हम सेवनटीन इंच लेंगे। तो हम सेवनटीन इंच पे एक मार्क करेंगे दोनों साइड में। हमें इस तरह से मार्क करना है और यहाँ पर इसे बीच से कट कर लेना है। तो यहाँ पे हमारी ये बेल्ट भी रेडी हो गई है। अब हम क्या करेंगे कि इसे बीच से भी कट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने बेल्ट भी कट कर ली है। अब ये जो बचा हुआ पीस है इसे हम शलवार के बॉटम के लिए यूज़ करेंगे। तो इसे हम इस तरह से दोनों पार्ट के लिए डबल फोल्ड करके यहाँ पे इस तरह से इसे जो नीचे का हमारा बॉर्डर रहेगा शलवार का, हम उसमें बाद में इसे यूज़ कर लेंगे। तो आप देख सकते हो कि हमारी एक मीटर कपड़े में पूरी शलवार की कटिंग हो गई है। उसके बाद हमने क्या कर किया है कि जो हमारे डिज़ाइन हम बनाएंगे उसके लिए हमने इस तरह की पट्टियाँ कट की है, जिसकी विड्थ हमने यहाँ पे टू इंच ली है। तो हम इसकी बाद में डिज़ाइन बनाएंगे। अभी आप देख सकते हो कि ये हमारी शलवार पूरी कट हो गई है। ये हमारी साइड की दो कलियाँ है, ये बीच का पैनल है और ये हमारी बेल्ट है। ये हमारे बीच का जो पैनल है हमें इसमें डिज़ाइन बनानी है। तो चलिए उसे डिज़ाइन बनाने के लिए हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हमने जो स्ट्रिप ली है उसे हम सिलेंगे। तो हमें इस तरह से दोनों पैनल को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए यहाँ पर इस पर पूरे में सिलाई लगानी है। तो हम क्या करेंगे, इसे बराबर से करते हुए पूरे में दोनों साइड पे हमें सिलाई लगा लेनी है। यहाँ पर मैं जिस तरह से कर रही हूँ उसी तरह से आपको भी करना है। दोनों तरफ उसे अंदर की तरफ रखते हुए ऊपर ऊपर सिलाई लगा लेनी है। इसी तरह हमें दोनों साइड में करना है। और जितने भी हमने जो स्ट्रिप कट करके रखी थी उन्हें पूरे स्ट्रिप को हमें इसी तरह से सिलाई लगा लेनी है। जिस तरह से मैं यहाँ पे लगा रही हूँ सेम आपको भी उसी तरह से लगानी है। और हम यहाँ पे पूरे रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने एक साइड से सिलाई लगा ली है। इसके बाद हमें क्या करना है कि दूसरी साइड से भी हमें सेम इसी तरह से सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरह से पूरे में हम सिलाई लगा के इसे रेडी कर लेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने दोनों साइड में सिलाई लगा ली है। अब ये हमारा बीच का पैनल है, तो आप इस पैनल के हिसाब से इन पट्टियों को कट करें। हमने ये जो बड़ी वाली पट्टी एक तैयार की है, तो हमें ये छोटे छोटे पट्टियों में उसे कट करना है। तो जितना हमारे पैनल की विड्थ है उतनी ही हमें सब पट्टियाँ कट करनी है। तो हम सभी पट्टियों को सिक्स सिक्स इंच में कट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने सभी पट्टियाँ कट कर ली है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि स्टिचिंग के लिए स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ पे इसका सेंटर निकाल लेंगे। तो हमने सेंटर पे एक मार्क कर लिया है। अब हम क्या करेंगे कि ये जितनी भी पट्टियाँ हैं यहाँ पर बराबर इसे सेंटर से पकड़कर यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। तो सबसे पहले हम ऊपर सिलाई के लिए थोड़ा सा छोड़ देंगे कि जो हमारा बेल्ट में अटैच होगा, और यहाँ से हमें बराबर से पूरे में एक के नीचे एक पूरी पट्टियाँ रखते हुए सिलाई लगा देनी है। सेम हमें पूरा ये हमें नीचे तक करना है, मतलब जितना हमारा पैनल है हमें पूरे में इस तरह की पट्टियाँ अटैच कर देनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने पूरे में पट्टियाँ अटैच कर ली है। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि इसके ऊपर एक दो बार सिलाई लगानी है कि यहाँ पर ये अच्छे से फिक्स हो जाए। इसके लिए हम दो से तीन बार यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। तो हमने यहाँ पे तीन बार सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि ये साइड वाली स्ट्रिप को इस तरह से एक के ऊपर एक रखनी है और सिलाई लगाना है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं किस तरह से कर रही हूँ। इस वाली पट्टी को भी हमें इस साइड में रखना है, मतलब एक पट्टी एक छोड़कर हमें सिलाई लगानी है पूरे में। तो ये हमें लास्ट तक करना है इसी तरह से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने एक साइड में सिलाई लगा ली है, सेम हमें दूसरी साइड में भी सिलाई लगानी है। तो पहले इन्हें बराबर से सेट कर ले और इन सभी पर हमें सिलाई लगा लेनी है। तो ये वाले साइड में भी हम लास्ट तक के पूरे में सिलाई लगाएंगे। तो ये देख सकते हो आप कि हमारा ये लास्ट में हमने पूरे में सिलाई लगा ली है और ये हमारा डिज़ाइनर पैनल बनके तैयार है। सेम हमें दूसरी साइड का भी पैनल इसी तरह से तैयार करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये कितना इजी है बनाने में।
तो चलिए अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि ये हमारा साइड वाला पैनल है और ये हमारी कलियाँ है। अब हम कलियों को पैनल में अटैच करेंगे। तो इस तरह से इसके ऊपर उल्टा रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। दूसरी साइड में भी हमें ऐसी ही करना है, कली को उसके ऊपर रखते हुए पैनल के यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। तो मैं ये आपको सिलाई लगाकर बताती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने ये कलियाँ अटैच कर ली है, दोनों साइड में सिलाई भी लगा ली है, ऊपर से भी हमने एक सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पर प्लेट डालेंगे। प्लेट डालने के लिए स्टार्ट करने से पहले हम सबसे पहले क्या करेंगे कि जो हमारा बेल्ट है उसमें हम बीच से एक कट लगा देंगे और जो हमारे पैनल का सेंटर है वहाँ पर हम उसे मिला देंगे। इसके बाद हमें क्या करना है कि जो पैनल है उसके अपोजिट साइड में हमें पूरी कलियाँ डालनी है। तो इस तरह से पकड़ते हुए आप एक एक कली डालें। हम पूरे में पैनल के अपोजिट डायरेक्शन में कलियाँ डाल रहे हैं। आप इस बात का ज़रूर ख्याल रखें कि हमें अपोजिट डायरेक्शन में कलियाँ डालनी है। अभी हम इसे क्या कर लेंगे कि इसे हम पिन से सिक्योर कर लेंगे। तो हम पूरे में पिन लगा लेंगे। अब हम अपोजिट साइड वाली प्लेट्स भी इसी तरह से रेडी कर लेंगे। तो वो भी हमें पैनल के अपोजिट साइड में ही डालनी है। तो इस तरह से हमने दोनों साइड में चार चार प्लेट डाली है, यहाँ पर आप देख सकते हो, और इसे भी हम पिन से सिक्योर कर लेंगे। इसके बाद हमने इसे सेट कर लिया है। अब हमें क्या करना है कि इसमें बेल्ट अटैच करनी है। तो बेल्ट को हम इस तरह से उल्टा रखेंगे और यहाँ पर ऊपर से एक सिलाई लगा लेंगे और इसके बाद हमें इस तरह से टॉप स्टिच भी लगा लेनी है। तो आपको मैं ये दोनों पैनल रेडी करके बताती हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने दोनों पैनल रेडी कर लिए हैं और यहाँ पे ये जो हमारी प्लेट्स है वो भी हमने बराबर से सिल लिया है। अब हमें इसके बाद क्या करना है कि जो हमारी शलवार का बॉटम है अब हम उसे रेडी करेंगे। तो उसके लिए हमने यहाँ पे ये जो स्ट्रिप है वो ली है। इसकी लेंथ यहाँ पे हमने फाइव इंच ली है और विड्थ यहाँ पे टेन इंच ली है। तो हमें क्या करना है, सिंपली ये जो हमारी शलवार का बॉटम है यहाँ पर इसे डबल करना है और यहाँ पर मैंने पेस्टिंग पेपर भी इसमें पेस्ट प्रेस से अटैच कर लिया है। अभी हमें क्या करना है, ऊपर से इसे अंदर की तरफ थोड़ा सा फोल्ड करते हुए पूरे में ऊपर से भी सिलाई लगा लेनी है। इसी तरह हमें दोनों साइड का बॉटम रेडी कर लेना है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने दोनों साइड का बॉटम रेडी कर लिया है और नीचे से यहाँ से जो बची हुई स्ट्रिप थी उसे भी हमने अटैच कर लिया है। अब हमें इसके आसन ज्वाइन करना है। तो यहाँ पर हम एक के ऊपर एक इस तरह से रखेंगे और यहाँ पे इसका आसन ज्वाइन कर लेंगे। तो यहाँ पे हम आसन ज्वाइन करने के टाइम में एक छोटी सी म्यानी भी लगाएंगे ताकि बच्चों को कंफर्ट हो, और इसी तरह से दोनों साइड से हम स्टिचिंग कर लेंगे। और उसके बाद हमें क्या करना है कि यहाँ पे इलास्टिक के लिए भी इसे अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए पूरे में सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे हमने आसन ज्वाइन कर लिए है और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैंने एक छोटी सी म्यानी भी अटैच कर ली है कि बच्चों को कंफर्ट रहे, और इलास्टिक इंसर्ट करने के लिए भी बेल्ट रेडी कर लिया है और ये थोड़ा सा पोर्शन हमने इलास्टिक इंसर्ट करने के लिए रखा है। अब हम इसे इस तरह से ओपन करेंगे और उसके बाद हमें क्या करना है कि यहाँ पर इसमें हमें इलास्टिक इंसर्ट करना है। तो यहाँ पे इलास्टिक की जो लेंथ हमने ली है वो सेवनटीन इंच ली है। अब हम क्या करेंगे कि एक सेफ्टी पिन की मदद से हम जो पोर्शन हमने थोड़ा सा ओपन रखा था उस पोर्शन से हम इलास्टिक इंसर्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने इलास्टिक इंसर्ट कर लिया है। अब हमें ऊपर से एक सिलाई लगानी है और उसके बाद हमें क्या करना है कि यहाँ पे बॉटम में भी बराबर से पकड़ते हुए पूरे में सिलाई लगा लेनी है दोनों साइड में। तो ये मैं आपको रेडी करके बताती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारी डिज़ाइनर पैनल शलवार बनके तैयार है, जो बनने के बाद बहुत ही सुंदर बनी है। अगर आप भी आपके बेबी के लिए इसी तरह की शलवार बनाना चाहते हो तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हम इसी तरह की वीडियोज़ हमारे इस चैनल पर डालते हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी। ये एक न्यू डिज़ाइनर शलवार है जो आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, जिसका बनने के बाद कुछ इस तरह से लुक दिखाई देता है। वीडियो पूरा देखने के लिए thank you.